नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका फिर से स्वागत है आज हम बनाएंगे दही और शकरगंधी की चाट जिसके लिए हमने ली है दो शकरगंधी चाट बनाने के लिए दो शकरगंधी ले उनको ची से धोकर उबालकर और छीलकर रख ले यहां हमने शकरगंदी उबालकर और शीलकर लख लिए है, चार चोटी हरी मिर्च, एक कटोरी दही, जीरा और नमक अब हम चाट बनाने के लिए एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें हम अपनी सामगरी डालेंगे सबसे पहले शकरगंदी को काट के छोटे छोटे पीस आपको इसमें डाल देना है, में शकरगंदी कट गई है, और आम इसमें डालेंगे हरी मिर्च, आप आम इसमें डालेंगे एक चमल जीरा, नमक, स्वाद अनुसर तर आप अब हम इसमें दही डालेंगे अब हम इसमें दही डाल दी है अब हम इसको मिक्सी को चलाएंगे और इसके फाइन पेस्ट बनाएंगे दो मिनट आप इसको गुमा लेंगे अब यह हमारा पेस्ट त्यार हो गया है आप देख सकते हैं चार्ट त्यार हो गई है यह देखिए हमारी चार्ट बन कर त्यार हो गई है और यह सर्व करने के लिए त्यार है अब हम इसको बाउल में निकालेंगे आप इसकी तिकनेस देख सकते हैं और यह तयार हो गई है तो दोस्तों यह तयार हो गई है अब हम इसे डेकोरेट करेंगे कि देकोरेशन के लिए थोड़ी से सकरगंदी काटके रखी है उसके पीसे आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं और कोई भी तरह की नमकीन ले सकते हैं जिसी चाठ में क्रिस्पन आएगा अब चाहे तो नमकीन अवॉइड भी कर सकते हैं अगर आपको नहीं खानी है सर्फ चाठ ख और हमारी ये चार्ट बनकर तयार है सर्फिंग के लिए आप बनाएं घर पर इस हेल्दी चार्ट को खाएं और हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब जरूर करें तन्यवाद